हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। टेस्ट नंबर टू कंटिन्यूएशन में है। साठ क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे, आज सिक्सटी वन से हंड्रेड कर लेंगे। तो यहाँ तक हम लोगों के दो टेस्ट हो जाएंगे पॉलिटी वाले। कल से दूसरे टॉपिक की टेस्ट करेंगे। आइए फिर शुरू करते हैं। जल्दी जल्दी से कर लीजिए क्योंकि काफ़ी डिस्कशन हो चुका है। संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के बारे में बताना है। पहला पॉइंट है, संविधान में प्रावधान है कि कानून की प्रक्रिया, यहाँ पे एक शब्द यहाँ पे प्रिंट नहीं किया, यहाँ पे लिख लीजिए कानून की उचित प्रक्रिया है यहाँ पे, ठीक है, कानून की उचित प्रक्रिया। देखिए ग्लोबल लेवल पे जुडिशरी के मामले में दो प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पहला है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, इसको हिंदी में बोलते हैं कानून की उचित प्रक्रिया। दूसरा मेथड है प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय लॉ, यानी कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को इंडिया में फॉलो नहीं किया जाता है, ये यूएस में फॉलो किया जाता है, ये जापान में फॉलो किया जाता है। Procedure stabilise by law India में फॉलो किया जाता है। क्लियर है। सेकंड पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ यानी कानून की उचित प्रक्रिया का दायरा बहुत बड़ा है, ठीक है, इसका दायरा बहुत बड़ा है। प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय लॉ का दायरा बहुत छोटा है अगर दोनों में कंपेयर करें तो। इन दोनों में फ़र्क हम लोगों ने पिछले क्वेश्चनों में अच्छे से सीखा था, यहाँ पे इतना ही रहने देते हैं। अभी बस इसमें इतना जान लीजिए कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ जिसका दायरा बहुत बड़ा था, इसमें व्यक्तियों की परिस्थितियों के हिसाब से जस्टिस दिया जाता है, व्यक्तियों की परिस्थितियों के हिसाब से हेल्प की जाती है। प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय लॉ में परिस्थितियाँ नहीं देखी जाती हैं, सर्कमस्टांसेस नहीं देखे जाते हैं व्यक्ति के। इस मेथड में सभी को एक जैसी सहायता दी जाती है, लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में जिसको जितनी ज़रूरत होती है उतनी हेल्प की जाती है। इसलिए procedure stabilise by law equality पे बेस्ड होता है, इक्वालिटी पे। क्लियर है। जबकि due process of law equity पे बेस्ड होता है। इक्विटी और इक्वालिटी दो फर्क है यहाँ पे। इक्विटी मतलब जिसको जितना ज़रूरत है उतना हेल्प करो, इक्वालिटी का मतलब है आपने सबको एक जैसी हेल्प कर दी। तो आपको पता है इंडियन जुडिशरी में कानून की उचित प्रक्रिया को फॉलो नहीं करते हैं। यहाँ पे कौन सा मेथड फॉलो होता है, प्रोसीजर स्टेबलाइज बाय लॉ, इसलिए ये गलत पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, सुप्रीम कोर्ट ने इसके तहत राइट टू प्राइवेसी और इंटरनेट एक्सेस पाने का अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित किया। देखिए आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि आर्टिकल इक्कीस ऐसा आर्टिकल है जिसमें बहुत सारे इंटरप्रिटेशन आए सुप्रीम कोर्ट के, और इस आर्टिकल में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे आर्टिकल ऐड कर दिए, ठीक है। किस बेसिस पे? बेसिक स्ट्रक्चर के बेसिस पे, मूल ढांचे के अंतर्गत बहुत सारे राइट्स ऐड कर दिए आर्टिकल इक्कीस में। जैसे स्वच्छता का अधिकार, ये फंडामेंटल राइट है। स्वच्छ वातावरण में रहने का अधिकार, ये फंडामेंटल राइट है। हथकड़ी ना लगने का अधिकार, ये भी आर्टिकल इक्कीस है। तो ये आर्टिकल इक्कीस में लिखा नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको इंटरप्रेट करके जोड़ा हुआ है। आर्टिकल इक्कीस में तो बस इतना ही लिखा है। जैसे अभी रिसेंटली राइट टू प्राइवेसी, ये भी आर्टिकल इक्कीस के तहत जोड़ा गया और ये फंडामेंटल राइट है आज की डेट में।
लेकिन इसका दूसरा स्टेटमेंट गलत लिखा हुआ है। इंटरनेट एक्सेस पाने का अधिकार ये आर्टिकल 19 के तहत है, ना कि आर्टिकल 21 के तहत। जैसे आप प्रेस का अधिकार पढ़ते हैं, राइट टू प्रेस, तो प्रेस का अधिकार 21 के तहत है या फिर 19 के तहत है? ऑब्वियसली 19 के तहत है। आप आर्टिकल 19 क्या पढ़ते हैं? विचार की और एक्सप्रेशन की स्वतंत्रता पढ़ते हैं, तो प्रेस की स्वतंत्रता उसी में निहित है। तो सेकंड पॉइंट गलत है, ठीक है। इंटरनेट एक्सेस पाने का अधिकार 19 के अंतर्गत है, ना कि 21 के। तीसरा पॉइंट देखिए, यह संविधान का एकमात्र अनुच्छेद है जिसकी व्यापक संभव व्याख्या प्राप्त हुई है। ये ऑलरेडी आप लोग जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे आर्टिकल बेसिक स्ट्रक्चर के तहत आर्टिकल 21 में जोड़े हैं। तो तीसरा पॉइंट भी सही है। सही बताना था यहाँ पे, तो यहाँ पे सही क्या हो जाएगा? केवल तीन हो जाएगा, केवल तीन। समझ आया? चलिए फिर सिक्सटी टू कीजिए जल्दी से। अब यहाँ पे आप लोगों का रिवाइज होगा, जल्दी जल्दी से कीजिए। राज्य के नीति निदेशक तत्व, पार्ट नंबर जल्दी से बताइए, पार्ट नंबर फोर, आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन। और राज्य मतलब सभी सरकारें, छोटे स्तर से लेके उच्च लेवल तक की सरकारें। इसलिए यहाँ पे ये राज्य शब्द किसी एक स्टेट को रिजेंबल ना करके नेशन को रिजेंबल करता है, राष्ट्र को, क्योंकि इसी में फिर सभी प्रकार की सरकारें आ जाएंगी, छोटे स्तर से लेके उच्च लेवल तक की सरकारें। पहला पॉइंट पढ़िए, यह सिद्धांत देश के शासन में मौलिक है। बिल्कुल पहला पॉइंट सही है कि गलत है? बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि डीपीएसपी ऐसे निर्देश हैं सरकारों के लिए जिन निर्देशों को सरकारों को अपने कानून बनाते समय ध्यान रखना होता है। आपको पता है डीपीएसपी आपको क्या प्रोवाइड करा रहा है? डीपीएसपी आपको सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस प्रोवाइड कराता है। ध्यान रखना इन शब्दों को, सामाजिक और आर्थिक अधिकार, जस्टिस को आप यहाँ पर राइट भी बोल सकते हो। तो सामाजिक और आर्थिक अधिकार डीपीएसपी के द्वारा फुलफिल किए जाते हैं जनता के, सरकारों द्वारा। और फंडामेंटल राइट से क्या प्रोवाइड किए जाते हैं? Political right, political right. Clear है? इसके साथ साथ आपको फंडामेंटल राइट में सोशल राइट भी दिख जाएंगे। आप आर्टिकल पंद्रह सोलह पढ़ेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है डीपीएसपी पॉलिटिकल राइट्स को रिप्रेजेंट नहीं करता। बी पॉइंट पढ़िए, वनों, झीलों, नदियों और वन्य जीवों सहित नेचुरल एनवायरनमेंट की रक्षा और सुधार करना और जीवित प्राणियों के प्रति दया करना एक निर्देशक सिद्धांत है। ये निर्देशक सिद्धांत नहीं है, फंडामेंटल ड्यूटी है। फंडामेंटल ड्यूटी टोटल ग्यारह है, ये डीपीएसपी नहीं है। क्लियर है? ये पॉइंट गलत है। तीसरा पॉइंट है, ऐसे कानून को असंवैधानिक होने से बचाने के लिए एक निर्देशक सिद्धांतों को प्रभावी करने वाले कानून, आगे क्या लिखा है, आगे इस तरफ लिखा है, को अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद उन्नीस के संबंध में उचित माना जा सकता है। इस पॉइंट पे हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं। हमने आपको बताया था कि डीपीएसपी में ऐसे प्रोविजन है जो कभी-कभी फंडामेंटल राइट पे भारी पड़ जाते हैं। जैसे हमने आपको एक ब्रिज का एग्जांपल दिया था, हाईवे का एग्जांपल दिया था, जहाँ पर सरकारें अधिग्रहण करती हैं ज़मीन के लिए, हाईवेज बनाने के लिए। हाईवेज बनाने का काम सरकारों का कैसा है, कोई पर्सनल काम थोड़ी ना है, ये पब्लिक इंटरेस्ट में किया जा रहा है। समझ आया? तीसरा पॉइंट भी सही लिखा है। डी पॉइंट पढ़िए, वे स्पष्ट रूप से जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग करने का निर्देश देते हैं। आर्टिकल जल्दी से बताइए, आर्टिकल 50। आर्टिकल 50 में दोनों की सेपरेशन की बात की है, यानी ये भी डीपीएसपी का भाग है। क्वेश्चन में आपसे गलत पूछा गया था तो गलत हम लोगों ने फाइंड किया था बी ऑप्शन, ठीक है, बाकी सही थे, बाकी डीपीएसपी के भाग थे। बी ऑप्शन डीपीएसपी ना होके फंडामेंटल ड्यूटी है। क्लियर है, समझ आया? चलिए फिर आगे कीजिए जल्दी से। सिक्सटी थ्री देखिए, सिक्सटी थ्री में भारतीय संसदीय प्रणाली, इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में बताना है। कई बार डिस्कस कर चुके हैं, अब आसान हो जाएगा क्वेश्चन। संसद के लोअर हाउस को राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर भंग किया जाता है। तो ये सब तो आसान क्वेश्चन है, गलत नहीं होना चाहिए। मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर नहीं, पीएम की सिफारिश पर राष्ट्रपति लोअर हाउस को यानी लोकसभा को भंग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मंत्रिपरिषद की सिफारिश गलत लिखा हुआ है, पीएम की सिफारिश होना चाहिए था, इसलिए यह पॉइंट गलत है। सेकंड पॉइंट है, राष्ट्रपति राष्ट्र का अध्यक्ष यानी हेड ऑफ द स्टेट और सरकार का मुखिया head of the government, head of the state और हेड ऑफ द गवर्नमेंट होता है। तो भारतीय संसदीय प्रणाली में तो ऐसा सीन है नहीं, यहाँ पे ये दोनों अलग अलग होते हैं। राष्ट्र के अध्यक्ष को प्रेसिडेंट बोला जाता है और सरकार के मुखिया को पीएम बोला जाता है। ये पॉइंट इन्होंने प्रेसिडेंशियल सिस्टम का लिख दिया है यहाँ पर, तो ये पॉइंट भी गलत है। तीसरा पॉइंट है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मंत्रिपरिषद द्वारा दी गई सलाह राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। संविधान संशोधन आप बयालीस पढ़ेंगे और चवालीस पढ़ेंगे, इन दोनों संशोधनों की भी बहुत मज़ेदार कहानियाँ हैं, कभी समय मिले तो पढ़ना। बयालीसवें संविधान संशोधन से जो जो भी संविधान में संशोधन किए गए, इनमें से बहुत सारे अमेंडमेंट्स की फिर से बहाली की गई थी चवालीस के द्वारा, संविधान संशोधन चवालीस के द्वारा, क्योंकि इन दोनों टाइम में सरकारें अलग अलग थीं। वो भी यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम हो जाएगा फिर। अभी बस इतना जान लीजिए, इन संशोधनों से पहले राष्ट्रपति बहुत स्ट्रांग हुआ करता था, ठीक है, लेकिन संविधान संशोधन चवालीस ने राष्ट्रपति के पर कतर दिए, क्योंकि अब राष्ट्रपति साहब को जो भी करना है वो मंत्रिपरिषद की सलाह पर करना है और इसको बाध्यकारी भी बताया गया है। ये चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर से किया गया है ये वाला प्रोविज़न, ठीक है। इसको सेपरेटली भी पूछते रहते हैं एग्जाम, तो इसको ध्यान रखना। ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि भारतीय संसदीय प्रणाली में ये आपने जो अभी तीसरा पॉइंट पढ़ा, ये सत्ता का पृथक्करण को रिजेंबल कर रहा है या फिर सत्ता के एकीकरण को बता रहा है? ये सत्ता के एकीकरण को बता रहा है, क्योंकि राष्ट्रपति अब भाग नहीं पाएंगे मंत्रिपरिषद से, दोनों को मिलकर काम करना है, यानी सत्ता का एकीकरण है। भारतीय संसदीय प्रणाली सत्ता के एकीकरण पर जोर देती है, यहाँ पे सत्ता का पृथक्करण नहीं है कि राष्ट्रपति अपने हिसाब से चलेंगे और मंत्री अपने हिसाब से चलेंगे, जैसा प्रेसिडेंशियल सिस्टम में होता है। यहाँ पे बिल्कुल सीन वैसा नहीं है। क्लियर है? चलिए डी पॉइंट पढ़िए। यदि निचले सदन में, लोअर हाउस में, लोकसभा में रूलिंग पार्टी अपना बहुमत खो देती है तो विपक्ष का नेता, अपोजिशन का नेता स्वतः ही प्रधानमंत्री बन जाता है। तो ऐसा तो नहीं है भाई, यहाँ पे स्वतः नहीं बनता है, विपक्ष के नेता को प्रूव करना पड़ता है लोअर हाउस में कि हाँ हम सरकार बनाने के लायक हैं, सक्षम हैं, सदन में बहुमत साबित करना होता है।
अगर साबित कर ले जाते हो तो प्रधानमंत्री बन जाओगे, साबित नहीं कर पाओगे तो नहीं बन पाओगे, स्वतः तो नहीं बनते हैं, ठीक। पॉइंट नंबर डी गलत है। यहाँ पे सही बताना था, केवल एक पॉइंट सही है, पॉइंट नंबर सी। चलिए सिक्सटी फोर देखिए जल्दी से। देखिए हम लोगों ने इतने सारे क्वेश्चन कर लिए प्रियम्बल पे, फंडामेंटल ड्यूटीज़ पे, फंडामेंटल राइट पे, डीपीएसपी पे, क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछता रहता है। तो फिर जल्दी से उड़ा दीजिए। प्रियम्बल के बारे में पूछा है, प्रस्तावना संविधान के अधिकार का स्रोत प्रदान करती है। संविधान के अधिकार का स्रोत क्या स्रोत है? संविधान का स्रोत क्या है? जनता। We the people of India लिखा है ना पहली लाइन में, स्रोत क्या है? जनता है। तो प्रस्तावना से सोर्स का पता चलता है। पहला पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड पॉइंट है, प्रियम्बल विचार, अभिव्यक्ति, अवसर, विश्वास और पूजा करने की स्वतंत्रता प्रदान करती है। प्रियम्बल याद है ना? अगर ना हो तो याद कर लेना, बहुत जरूरी है, मेंस में बहुत काम आता है। बिलीव मी, मेंस में बहुत काम आता है प्रियम्बल। और आप ये भी जान रहे हैं कि यहाँ पे क्या गलती होगी, क्या ये पूछना चाह रहे हैं। यहाँ पे कुछ शब्द एक्स्ट्रा कर दिए होंगे उन्होंने, और वो एक्स्ट्रा शब्द है अवसर। अवसर शब्द नहीं लिखा है। तो आप प्रियम्बल में देख लीजिए ना कि स्वतंत्रता किस किस बात की लिखी हुई है। आइए हम आपको दिखाते हैं। ये प्रियम्बल आपके सामने है, यहाँ पे देखिए लिबर्टी देखना है, कौन कौन सी लिबर्टी है? Thought, expression, belief, faith and worship. विचार लिखा हुआ है, अभिव्यक्ति लिखी हुई है, विश्वास लिखा हुआ है, विश्वास और पूजा लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको अवसर दिख रहा है? अवसर नहीं दिख रहा है, इसलिए अवसर शब्द वहाँ पे उन्होंने एक्स्ट्रा लिख दिया था। कभी कभी जस्टिस भी पूछता है कि जस्टिस कौन कौन से लिखे हैं प्रियम्बल में, तो आपको सोशल पता होना चाहिए, इकोनॉमिक पता होना चाहिए, पॉलिटिकल पता होना चाहिए, सोशियो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल। अवसर की बात की गई है इक्वालिटी में, equality of status and of opportunity, ठीक है। वो यहाँ पे मिक्स करके पूछना चाह रहा था आपसे, तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि जस्टिस में क्या क्या बातें लिखी हुई हैं, लिबर्टी के अंदर क्या क्या बातें लिखी हुई हैं, इक्वालिटी के अंदर क्या क्या बातें लिखी हुई हैं, फ्रेटर्निटी के अंदर क्या क्या बातें लिखी हैं। क्लियर है? वो यही घुमा फिरा के पूछता रहता है। तो अवसर शब्द नहीं लिखा है, बी पॉइंट गलत है, यानी लिबर्टी वाले सेक्शन में नहीं लिखा है अवसर। सी पॉइंट है, प्रियम्बल के फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा केवल एक बार संशोधन किया गया है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, क्या पढ़ते रहते हैं हम लोग, जल्दी से कोडिंग बताइए। एस एस आई, तीन शब्द हैं जो संविधान में बाद में जोड़े गए, यानी प्रियम्बल में बाद में जोड़े गए। एस एस आई क्या है? एस का मतलब है सोशलिस्ट, दूसरे एस का मतलब है सेकुलर, इस आई का मतलब है अखंडता, इंटीग्रिटी। और ये काम कब हुआ था? ये 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 से हुआ था। क्लियर है? यानी 1976 से पहले हम लोग समाजवादी नहीं थे, 1976 से पहले हम लोग सेकुलर नहीं थे, 1976 से पहले अखंडता नहीं थी। I mean by nature हमारे संविधान में तो ये सब है ही, हर व्यक्ति के अंदर ये सब चीज़ें हैं, लेकिन लिखित रूप में नहीं था।
ये सभी चीज़ें तो हमारी संस्कृति ने हम सभी को बहुत पहले से सिखा के रखा है। बस रिटर्न फॉर्मेट की बात थी तो वो 1976 में ऐड हो गया। तो ये 44 से नहीं हुआ था, 42 से हुआ था। तीसरा पॉइंट गलत है। बेरुबारी संघ मामले में सुप्रीम कोर्ट ने माना कि प्रियम्बल संविधान का एक हिस्सा है। भाई कितनी बार इसको हम लोग पढ़ते रहते हैं। 1973 लैंडमार्क जजमेंट, केशवानंद भारती, केशवानंद भारती में ये चीज़ आई थी, ठीक है, तो ये गलत है। तो यहाँ पर सही बताना था, सही पॉइंट केवल एक है, पहला है। क्लियर है, समझ आया? चलिए 65 देख लीजिए जल्दी से। 65 में क्रोनोलॉजी पूछी है, आपको काल अनुक्रम के अनुसार मिलाना है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट तो ऐसे होंगे जो ऑलरेडी मूल संविधान में होंगे, जैसे आप पॉइंट नंबर थ्री पढ़िए, संविधान के तहत न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने का प्रावधान, ये तो आर्टिकल 50 है ना, डीपीएसपी का भाग है, तो ये तो मूल संविधान में था ही। तो सबसे पहले तो यही हो गया, मिनर्वा मिल्स 1980 का था। सेकंड पॉइंट है बच्चों के स्वास्थ्य विकास के अवसर सुरक्षित करने के निर्देश। आपने आर्टिकल 39 पढ़ा था, आपने आर्टिकल 39 ए भी पढ़ा था। 39 ए में क्या पढ़ते हैं? फ्री लीगल एड पढ़ते रहते हैं हम लोग, निःशुल्क विधिक सहायता। और हमने आपको ये भी बताया था कि 39 में बहुत सारे आर्टिकल हैं सब क्लॉज करके, A B C D E F, इन्हीं सब आर्टिकल में आप equal pay for equal work, men's and womens में ये सब पढ़ते रहते हैं ना, समान वेतन के लिए समान आय, काम करने के लिए अच्छा एटमॉस्फेयर प्रोवाइड कराएगी स्टेट, ये सब प्रोविजन है। लेकिन इसमें जो लास्ट वाला है यानी थर्टी नाइन एफ जो है ये बाद में जोड़ा गया था, बाकी जो थे A B C D E ये ऑलरेडी मूल संविधान में ही थे, तो आपको थर्टी नाइन एफ पकड़ लेना है। तो ये जो लिखा है सेकेंड पॉइंट, ये थर्टी नाइन एफ ही लिखा हुआ है, देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन में। आइए इधर आइए, थर्टी नाइन देख रहे हैं, ए बी सी डी और लास्ट में दो पॉइंट नीचे लिखे हैं। ये सब पहले डिस्कस कर चुके हैं तो यहाँ पे फिर से नहीं देखेंगे, आप वही देख लीजिए जो पूछा गया क्वेश्चन में। ए बी सी डी ई के अलावा एफ में आप देख रहे हैं ये अमेंड हुआ है और इसी में लिखा है children are given opportunity and facilities to develop in a healthy manner. आप बार बार देखेंगे ना तो याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप थर्टी नाइन बार बार पढ़ेंगे तो आपको रट जाएगा कि इसमें A B C D E F इतने आर्टिकल हैं और लास्ट वाला जो आर्टिकल है वो जोड़ा गया था और ये फोर्टी टू से ही हुआ था, बयालीसवें संविधान संशोधन से हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। तो इसका टाइम उन्नीस सौ छिहत्तर लिख लीजिए, क्लियर है। चलिए एक पॉइंट और शायद लिखा है, चौथा पॉइंट देखिए, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पक्ष में प्रमोशन में आरक्षण में प्रणामी वरिष्ठता का प्रावधान। देखिए आप आर्टिकल पंद्रह सोलह भी बहुत अच्छे से पढ़ें क्योंकि इनके जो सब क्लॉज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिजर्वेशन वाली बात आर्टिकल सोलह में आपको मिलती है और ये प्रोविज़न पचासीवीं संविधान संशोधन से दो हज़ार एक में जोड़ा गया था। क्लियर है? अब हो जाएगा ना, अब ये सब मिलाते रहना क्योंकि हम लोगों ने ईयर वाइज तो देख ही लिया ना। चलिए छियासठ देखिए, कौन सा प्रावधान राज्य का नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत नहीं आता है? इन सबको पढ़ के बोर मत होना, बार बार आप लोग सोच रहे होंगे कि फिर से डीपीएसपी, फिर से डीपीएसपी, टेस्ट ही दो टॉपिक का है तो वही वही पूछेगा ही। और ये सब भी हम लोग एक बार देख चुके हैं। कार्य की मानव उचित स्थितियों का प्रावधान स्टेट करेगा, ये आर्टिकल कहाँ पे लिखा है? आर्टिकल 42 में लिखा है।
और अगर 42 में लिखा है तो ये डीपीएसपी है। क्लियर है? तो ये तो डीपीएसपी के अंतर्गत आ गया। दूसरा पॉइंट है देश की समग्र संस्कृति की समृद्ध धरोहर को सुरक्षित रखना, ये क्या है? फंडामेंटल ड्यूटी है। तीसरा पॉइंट है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना, ये भी फंडामेंटल ड्यूटी है। इसलिए बार बार कहता हूँ कि 11 फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो एक बार आप देख लीजिए। चौथा पॉइंट है पोषण स्तर और जीवन यापन स्तर को बढ़ाना। यहीं पे दारू बीयर भी लिखा है, ठीक है, यानी मद्य निषेध को बढ़ावा नहीं देगा state. Article 47, very very important. और 47 में लिखा है, इसका मतलब है कि ये डीपीएसपी का भाग है। तो यहाँ पे जो डीपीएसपी का भाग नहीं था वो बताना था, तो दो फंडामेंटल ड्यूटी है और तीसरा पॉइंट भी फंडामेंटल ड्यूटी है, दूसरा और तीसरा करेक्ट हो जाएगा, सी पॉइंट। क्लियर है? चलिए 67 देखिए, इंडियन पॉलिटी के लोकतांत्रिक प्रकृति के संदर्भ में हम लोगों को बताना है। तो आइए देख लेते हैं डेमोक्रेटिक नेचर क्या है। पहला पॉइंट है भारत में लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत पर आधारित प्रत्यक्ष लोकतंत्र। पहले तो आप लोग ये बताइए कि सोवरेंटी हमारे यहाँ किस चीज़ की है, संसद की है या फिर संविधान की है? ऑब्वियसली हमारे यहाँ संविधान की सोवरेंटी है, ना कि संसद की। सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट ये यूके का नेचर है, हमारे यहाँ सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की अवधारणा है। क्लियर है? सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब है संविधान में जो लिखा है वही सर्वेसर्वा है। सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट का मतलब है कि संसद ने जो लिख दिया वही सर्वेसर्वा है। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज़ सीख लिए कि संप्रभुता हमारे यहाँ संविधान की है, ना कि संसद की। और संविधान का स्रोत क्या है, आप लोग स्रोत भी अच्छी तरीके से जानते हैं, बी पीपल ऑफ इंडिया यानी जनता। लेकिन ये लोकप्रिय संप्रभुता किसके माध्यम से है? ये हमारे प्रतिनिधियों के माध्यम से है। क्लियर है? तो जब प्रतिनिधियों के माध्यम से है तो ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र हुआ या अप्रत्यक्ष लोकतंत्र हुआ? ये अप्रत्यक्ष लोकतंत्र हुआ। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिनिधि लोकतंत्र भी बोलते हैं, प्रतिनिधि लोकतंत्र। क्लियर है? तो ये पॉइंट यहाँ पे गलत हो गया। सेकंड पॉइंट है भारतीय राज्य व्यवस्था की लोकतांत्रिक प्रकृति किसी भी कानून पर जनमत संग्रह का प्रावधान करती है। देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जनमत संग्रह का, रिफरेंडम का कोई भी प्रोविज़न नहीं है। क्लियर है? हम लोग तो ऑलरेडी पाँच साल में चुनाव करा रहे हैं ना, जब चुनाव करा ही रहे हैं पाँच साल में तो क्या करेंगे जनमत संग्रह करा के? जो डिसाइड आप यहाँ करेंगे जनमत संग्रह में, यहाँ कर लीजिए ना, इलेक्शन में कर लीजिए वो काम। तो हमारी इंडियन पॉलिटी का जो डेमोक्रेटिक नेचर है वो जनमत संग्रह ना होके इलेक्शन है। क्लियर है? इलेक्शन है। दूसरा पॉइंट गलत लिखा है। तीसरा पॉइंट बढ़िए, प्रस्तावना में निहित लोकतंत्र शब्द की परिभाषा में राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र शामिल है। बिल्कुल, लोकतंत्र अपने आप में एक बहुत बड़ी डायमेंशन लिए बैठा है। ये तीसरा पॉइंट सही है। किसी एक डायमेंशन को स्ट्रॉन्ग करके लोकतंत्र की अवधारणा को मजबूत नहीं किया जा सकता, तीनों को साथ में लेके चलना पड़ेगा, तभी एक हेल्दी डेमोक्रेसी बनेगी। क्लियर है? तो यहाँ पे क्या बताना था? सही बताना था, केवल तीन सही है। आगे चलें, चलिए।
देखिए यहाँ पे कुछ करंट के क्वेश्चंस में, तो करंट हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, करंट को एक साथ करेंगे। अभी जो जीएस वाला सेक्शन है बस उसको करेंगे, क्लियर? क्योंकि जो बात के टेस्ट है वो फुल करंट अफेयर्स के हैं, तो हमें पूरा डिस्कस कर लेंगे। आइए नाइन्टी देखिए, बाकी क्वेश्चन करंट अफेयर्स के थे वो स्किप कर दिए, वो एक साथ देखेंगे। जो जीएस वाला पार्ट है उसको कर ले रहा है। पहला पॉइंट है राष्ट्रपति शासन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। आपको पता है इमरजेंसी के प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन में तीन जगह हैं, 352 में, 356 में और 360 में, जिसमें से 356 ये प्रेसिडेंट रूल यानी राष्ट्रपति शासन को बताता है। और राष्ट्रपति शासन लाया कब जाता है? आपको पता है कि जब किसी राज्य की कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाती है, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाती है तो प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है और सारा शासन जो है, सारा कंट्रोल जो है वो केंद्र द्वारा किया जाता है, यानी कंट्रोल केंद्र का हो जाता है। क्लियर है? प्रेसिडेंट का शासन मतलब केंद्र का ही शासन। प्रेसिडेंट है किसका आदमी? केंद्र सरकार का ही तो है। अभी प्रेसिडेंट साहब को पता कैसे चलता कि किसी स्टेट की कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाती है? तो ऐसा बताने के लिए राष्ट्रपति का एक आदमी बैठा है हर राज्य में, जिसे राज्यपाल बोला जाता है। क्लियर है? राज्यपाल ऐसा रिकमेंड करते हैं प्रेसिडेंट साहब को कि आइए यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगाइए, क्योंकि अब यहाँ इस राज्य के बस की बात नहीं है। अब पहला पॉइंट पढ़िए, राष्ट्रपति शासन लगाने की घोषणा को संसद के दोनों सदनों द्वारा इसकी घोषणा की तारीख से तीन महीने के भीतर अनुमोदित किया जाना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन समझ रहे हैं ना, घोषणा यानी प्रोक्लेमेशन, यानी उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा पहले ही कर दी जाती है और संसद के द्वारा मोहर बाद में लगवा ली जाती है। तो ये यही पूछना चाह रहे हैं कि कितने दिन बाद अनुमोदित होना चाहिए ये वाली घोषणा। तो यहाँ पे तीन महीने लिखा है, तीन महीना नहीं होता है, दो महीने के अंदर आपको संसद से क्या करना पड़ेगा, अनुमोदित कराना पड़ेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट गलत हो गया। सेकंड पॉइंट है, राष्ट्रपति शासन लगाने की घोषणा को किसी भी सदन में प्रभावी बहुमत से अनुमोदित किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे प्रभावी बहुमत की जरूरत नहीं होती है। राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए अनुमोदन संसद से जो चाहिए होता है वो सिंपल मेजोरिटी वाला चाहिए होता है। ठीक है, तो ये पॉइंट गलत है। तीसरा पॉइंट है, प्रारंभ में छः महीने के लिए वैध राष्ट्रपति शासन को अधिकतम पाँच वर्षों की अवधि के लिए बढ़ाया जा सकता है। देखिए, जिस दिन प्रेसिडेंट साहब प्रोक्लेम कर रहे हैं, घोषणा कर रहे हैं राष्ट्रपति शासन लगाने की, उसके तीन साल तक, तीन साल तक ये वैलिड रहेगी। मैक्सिमम मैक्सिमम टाइम कितना है? तीन साल। लेकिन उसको हर छः महीने पर, हर छः महीने पर संसद के द्वारा अनुमोदित कराना पड़ेगा, या फिर आप ऐसे समझ लीजिए हर छः महीने पे मोहर लगवानी पड़ेगी एक्सटेंड करने के लिए, प्रेसिडेंट रूल को एक्सटेंड करने के लिए हर छः महीने पर संसद की सहमति चाहिए। और मैक्सिमम टाइम तीन साल है, तीन साल से ज़्यादा राष्ट्रपति शासन नहीं रहेगा। यहाँ पे पाँच साल लिखा है, गलत लिखा, तो यहाँ पे तीनों गलत हो गए। तो यहाँ पे गलत बताना था, यानी वन टू थ्री हो जाएगा आंसर। क्लियर है? चलिए नाइन्टी नाइन देखिए, मूल अधिकारों के संदर्भ में बताना है, गलत कौन है ये बताना है। पहला पॉइंट है, संसद और राज्य विधानमंडल, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों निवारक अवरोधन दंड के संबंध में कानून का निर्माण कर सकते हैं। पिछले क्वेश्चन में हम लोग प्रिवेंशन ऑफ डिटेंशन पढ़े थे, याद आ रहा? प्रिवेंशन ऑफ डिटेंशन आर्टिकल बाईस।
हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि प्रिवेंशन ऑफ डिटेंशन को लेके दोनों सरकारों को, यानी केंद्र स्तर की सरकार और राज्य स्तर की सरकारों को, दोनों को अधिकार है कानून बनाने के लिए। तो यहाँ पर संसद, राज्य विधानमंडल दोनों को लिखा है, सही पॉइंट है। अब इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं, प्रीवियस वीडियोज़ में हम लोगों ने पढ़ा था। पॉइंट नंबर बी पढ़िए, आपातकाल घोषित होने के बावजूद, नेशनल इमरजेंसी की बात कर रहे हैं, 352 की बात कर रहे हैं, दोष सिद्धि के मामलों में सुरक्षा के अधिकार को सस्पेंड नहीं किया जा सकता। दोष सिद्धि के मामले आर्टिकल 20 याद आ रहा, आर्टिकल 20 में क्या पढ़ा था? कन्विक्शन ऑफ ऑफेंस। आपको दोष सिद्धि से प्रोटेक्शन दिया गया है आर्टिकल 20 में, और आप ये भी जानते हैं कि आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 से कभी भी सस्पेंड नहीं होते हैं। तो यहाँ पर सही लिखा है, अधिकार को निलंबित नहीं किया जा सकता। पॉइंट नंबर भी बिल्कुल करेक्ट है। सी पॉइंट है, राज्य के व्यापार और व्यवसाय संबंधी मामले केवल राज्य के एकाधिकार क्षेत्र में आते हैं। आर्टिकल 19 आप लोग पढ़े हैं, हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया था कि आर्टिकल 19 में सब क्लॉज है और सब क्लॉज में छः स्वतंत्रताएं हैं, यानी आपको आर्टिकल सब क्लॉज 6 लास्ट वाली आप फ्रीडम पढ़ेंगे तो आपको यही पॉइंट दिखाई देगा, सी पॉइंट, राज्य के व्यापार और व्यापार संबंधी मामले केवल राज्य के एकाधिकार क्षेत्र में आते हैं, इसमें इंटरफेयर नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे गलत बताना था, गलत तो कोई भी नहीं है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। क्लियर है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन और है जो जीएस का है। यहाँ पे धन्यवाद प्रस्ताव के बारे में पूछा जा रहा है, motion of thanks. Motion of thanks लगभग लगभग नो कॉन्फिडेंस मोशन की तरह ही होता है, ठीक है। नो कॉन्फिडेंस मोशन यानी अविश्वास प्रस्ताव। इन सबसे कंफ्यूज मत हुआ करो, ये एक तरह का वोट ही होता है, ठीक है, वोटिंग प्रोसेस ही होता है, जिसमें रूलिंग पार्टी को ये सिद्ध करना पड़ता है कि हम जिस सीट पे बैठे हैं, जिस पोजीशन पे बैठे हैं, हम रिस्पॉन्सिबल हैं, हम काबिल हैं। अगर सरकारें विश्वास प्रस्ताव को पारित नहीं करा पाती हैं तो इसका मतलब ये होता है ना कि हम कैपेबल नहीं हैं, हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं और सरकार गिर सकती है। तो आप अब बताइए, धन्यवाद प्रस्ताव रूलिंग पार्टी लाएगी या फिर अपोजिशन पार्टी लाएगी? ऑब्वियसली रूलिंग पार्टी लाएगी। और नो कॉन्फिडेंस मोशन कौन लाएगी? रूलिंग पार्टी लाएगी या अपोजिशन पार्टी लाएगी? ऑब्वियसली अपोजिशन पार्टी लाएगी, क्योंकि अपोजिशन पार्टी को लग रहा है कॉन्फिडेंस नहीं है रूलिंग पार्टी पे, उसे लग रहा है कि आप कैपेबल नहीं है, आपको सरकार में नहीं होना चाहिए। पहला पॉइंट देखिए, सदस्य किसी भी मामले को सरकार में भेज सकते हैं। तो किसी भी मामले को तो नहीं, सरकार जिस मामले के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी उस पॉइंट को भेज के या फिर उस इशू को भेज के आप क्या करेंगे, उसको रूलिंग पार्टी एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, है ना, रिजेक्ट कर देगी। तो किसी भी मामले को यहाँ पे नहीं होना चाहिए, गलत है पहला पॉइंट। रूलिंग गवर्नमेंट उसी मामले को एक्सेप्ट करेगी जिसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल है। दूसरा पॉइंट है, धन्यवाद प्रस्ताव संविधान के अनुच्छेद छियासी और लोकसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन नियमों के नियम 16 से 24 द्वारा शासित होता है। देखिए, आप लोग जानते हैं कि संसद कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन से चलती है, जिसके खुद के नियम है, जिसकी चर्चा यहाँ पे की गई है, प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम। तो धन्यवाद प्रस्ताव की चर्चा छियासी में न करके 87 में की गई है, ठीक है, 87 में। ये पॉइंट गलत है। तीसरा पॉइंट है, मोशन ऑफ थैंक्स को अविश्वास प्रस्ताव माना जाता है, बिल्कुल करेक्ट है, ये सीखा हम लोगों ने। तो यहाँ पर सही कौन सा है? केवल तीन, ये पॉइंट सही हो जाएगा। समझ आया भैया? चलिए फिर मिलते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का।